तो आप सबको नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। साल 2023 की ये बात है, जुलाई का महीना। अब जुलाई का महीना, कड़ाके की गर्मी, और इसी कड़ाके गर्मी में चिलचिलाती धूप में उड़ीसा में एक जगह लगती है रायगढ़ा, और इसी रायगढ़ा में पुलिस की टीम में एक घर के बारे में गलियों में पूछताछ कर रही थी। अब कुछ लोगों से जब पूछताछ करती है, फाइनली घर का एड्रेस मिलता है। मिलने के बाद पुलिस की टीम उस घर के सामने जाती है, घर के दरवाजे पे दस्तक देती है, और जब दस्तक देती है तो अंदर से एक आदमी बाहर आता है। बाहर आने के बाद पुलिस वाले उसको तीस चालीस सेकंड तक देखते हैं और देखने के बाद जो चेहरे के भाव थे उसे ऐसा लग रहा था कि शायद पुलिस वालों को इस शख्स की तलाश नहीं थी। इसके बाद पुलिस वाले पूछते हैं कि घर में और कौन-कौन है। अब पुलिस वालों का इतना पूछना हुआ, सामने जो शख्स था इससे पहले कि कोई जवाब दे पाता, कुछ बोल पाता, अंदर से किसी की भागने की आवाज़ आती है। अब भागने की आवाज़ आई, पुलिस वालों को जो शक था अब पुख्ता यकीन में बदल चुका था। पुलिस वाले दरवाजे पे खड़े शख्स को फ़ौरन हटाते हैं। हटाने के बाद जो शख्स अंदर से भाग रहा था उसके पीछे पड़ते हैं। तो घर के अंदर दो दरवाजे थे। आमतौर पे गांव में जैसा होता है कि एक फ्रंट और एक पीछे से खिड़की जिसे कहते हैं। अब पिछले दरवाजे से वो भाग रहा था, पुलिस वाले फ़ौरन उसके पीछे। अब पुलिस वालों की संख्या ज़्यादा थी, अलग-अलग गलियों से उसको घेरा गया। घेरने के बाद लगभग आधे घंटे की कड़ी मशक्क़त के बाद जो लड़का भाग रहा था फिर उसको काबू में पाया गया। उसके बाद पुलिस वाले उसको पकड़ते हैं। पकड़ने के बाद गाड़ी में बैठाते हैं। बैठाने के बाद गाड़ी अब धीरे-धीरे चल रही है। चलने के बाद जो इस केस को लीड कर रहा था, यानी इस पूरी टीम को जो लीड कर रहा था, उसने एक बात बोली और इसी के बोलने के बाद उसने राहत की सांस ली। दरअसल उसने कहा कि भले ये शख्स पकड़ा गया और अगर ये ना पकड़ा जाता तो शायद दो मासूम ऐसे थे जिनको पुलिस कालकोठरी में डाल देती और निर्दोष सजा पा जाते। अब ये चीज़ वो सीनियर ऑफिसर बोलता है, जो कांस्टेबल वगैरह थे वो भी शांत हो जाते हैं। उसके बाद गाड़ी धीरे धीरे चलती है। चलने के बाद फिर गाड़ी थाने पहुंचती है। उसके बाद इस शख्स से पूछताछ होता है। पूछताछ होने के बाद इसने फिर तमाम खुलासे किए और जब ये तमाम खुलासे कर रहा था, पुलिस वाले गिरफ्तार कर रहे थे, पूछताछ कर रहे थे और इसकी पकड़ने के जो डेढ़बुन थी, यहीं से फिर एक सवाल उपजता है कि आखिर ये शख्स था कौन और ये पूरी कहानी क्या थी। तो फिर यहीं से कहानी पहुंच जाती है जुलाई के शुरुआती दिनों में। दरअसल जुलाई के शुरुआती दिनों में उड़ीसा में एक ज़िला लगता है balagir ज़िला, और इसी balagir ज़िले में एक जगह लगती है निखिलनगर, और इसी निखिलनगर में एक परिवार रहा करता था, बेहद गरीब। परिवार के जो मुखिया थे मकरध्वज नाग।
उनकी पत्नी और एक सोलह पंद्रह साल की बेटी, जो मकरध्वज थे, ज़्यादा पढ़े लिखे थे नहीं, अच्छा कोई ज़्यादा हुनर भी नहीं था, अब पैसे भी नहीं थे कि पुश्तैनी कोई ज़मीन हो। इसी वजह से अब इन लोगों की जो ज़िंदगी थी कि दिन भर मेहनत मजदूरी करना, शाम को दो सौ ढाई सौ जो मिल जाए उसको फिर घर पे लाना, उसी से सब्जी भाजी का इंतज़ाम करना, अगले दिन सुबह उठना, उठने के बाद फिर निकल जाना काम पे। और ये सिलसिला लगातार चल रहा था कई सालों से। घर में एक बेटी थी, बेटी का नाम था शेषाद्री। शेषाद्री धीरे धीरे बड़ी हुई। बड़ी होने के बाद फिर परिवार वालों ने उसका दाखिला करवाया अपने हिसाब से एक स्कूल में। अब दाखिला होने के बाद जो शेषाद्री थी वो भी पढ़ने लिखने में ठीक ठाक, उसने एट्थ अच्छे नंबर से पास किया। उसके बाद हाई स्कूल में भी उसके अच्छे नंबर थे। अब हाई स्कूल में भी उसके अच्छे नंबर थे। इस बार उसका ट्वेल्थ का एग्ज़ाम होने वाला था, इस वजह से परिवार वाले भी काफ़ी खुश थे। परिवार वालों की एक ही उम्मीद थी कि जो लड़की है वो पढ़ लिख के कुछ बन जाए, कुछ अपने जीवन में कर ले, ताकि हम लोगों की जो मुफलिसी है, जो गरीबी है, हम लोग तो गरीबी में पैदा हुए, गरीबी में मर गए, लेकिन जो बिटिया है अगर वो कुछ कर लेगी, कुछ बन जाएगी तो शायद उसकी ज़िंदगी वैसी ना हो। बस इसी उम्मीद से पैसे जोड़ते रहते, जो कुछ पैसे बन पाते उससे उसकी ट्यूशन का इंतज़ाम, उसकी पढ़ाई लिखाई का इंतज़ाम, उसकी स्कूल की फ़ीस। ट्वेल्थ पास हो जाती है, उसके बाद फिर उसको कॉलेज वगैरह भी भेजना था, तो परिवार वाले इसकी भी तैयारी कर रहे थे। सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक ठाक चल रही थी। अच्छा, इधर शेषाद्री की क्या जिम्मेवारी थी कि जो माँ बाप थे जब काम पे चले जाएं और अगर शेषाद्री स्कूल नहीं गई हो तो ऐसे हाल में लगभग बारह एक बजे तक इसको खाना बनाना होता। खाना बना के माँ बाप इसको बता देते कि मैं आज इस घर पे जाऊंगा काम करने, वहाँ पे मेहनत मजदूरी करूँगा। तो फिर शेषाद्री खाना वगैरह बना के उस घर के सामने पहुँच जाती, परिवार वाले खाना खा लेते हैं यानी माँ बाप, उसके बाद बर्तन लेके वापस आ जाती। ये सिलसिला लगातार जून महीने से चल रहा था और ऐसे ही पाँच या छः तारीख की बात है। घर वाले निकलते हैं, शेषाद्री की छुट्टी थी, इस वजह से इसको कहा गया कि तुम खाना बना के एक बजे आ जाना। इसके बाद माँ बाप काम पे, काम पे जाने के बाद माँ बाप अब काम कर रहे हैं। धीरे धीरे सूरज चढ़ा, दोपहर हुई। दोपहर होने के बाद फिर जो आधे एक घंटे का एक तरह से इंटरवल कहे वो हुआ। अब इंटरवल हुआ तो परिवार वाले अब रास्ता देख रहे हैं, यानी माँ बाप की शेषाद्री अब तक खाना लेके आई नहीं, लापरवाही कर गई। बहरहाल उन्हें उम्मीद थी कि अभी नहीं तो कम से कम दस पंद्रह मिनट में आ जाएगी, लेकिन देखते ही देखते दो बज गए और शेषाद्री नहीं आई। अब शेषाद्री नहीं आई, इधर माँ बाप भूखे, साथ ही बेटी आई नहीं तो थोड़ा सा टेंशन। फ़ोन किया, फ़ोन उठा नहीं। अब फ़ोन नहीं उठा तो माँ बाप और टेंशन में, फिर क्या भागे भागे घर पहुँचे। और जैसे ही घर के अंदर जाते हैं शेषाद्री को आवाज़ देते हुए, तो अंदर देखते हैं कि वो सोलह साल की शेषाद्री बिस्तर पे मरी पड़ी है। उसकी गर्दन से खून निकल रहा और शरीर पे जगह जगह चोट के निशान।
अब ये तमाम चीज़ जैसे ही माँ बाप देखते हैं, देखने के बाद पहले तो बदहवास कि ये क्या हो गया मेरी बेटी के साथ। माँ तुरंत दहाड़े मार के रोने लगी। पिता तो सदमा स्वीकार ही नहीं कर पा रहा था, दिल पकड़ के बैठ गया। अब इधर माँ रो रही, इधर बाप एकदम शांत। माँ की रोने की आवाज़ आसपास के लोगों ने सुनी। अब आसपास के लोग भी भागे भागे घर के अंदर दाखिल हुए। दाखिल होने के बाद देखते हैं कि जो शेषाद्री है मरी पड़ी है। देखने के बाद सारे लोग घबरा गए। फौरन आसपास के जितने लोग थे सब इकट्ठा हो गए। जंगल के आग की तरह यह खबर फैल गई कि जो मकरध्वज नाग थे उनकी बेटी को किसी ने मार दिया। क्या हुआ क्या नहीं हुआ। इधर किसी ने पुलिस को इत्तला कर दिया, पुलिस भी मौके पर पहुंची। पुलिस आती है, आने के बाद बॉडी कब्जे में लेती है। लेने के बाद इधर बॉडी पोस्टमार्टम के लिए भेजती है। <clears throat> पोस्टमार्टम हो जाता है। इसके बाद पुलिस वाले अब जांच पड़ताल में जुटते हैं। तो पुलिस वाले जब जांच पड़ताल में जुटते हैं तो फिर सबसे पहले पूछा गया घर वालों से कि हुआ क्या था। तो घर वालों ने बताया कि बिटिया से हमने कहा था कि खाना लेके आ जाना, बिटिया आई नहीं। उसके बाद हम लोग पहुँचे। पहुँचने के बाद हम ये देखते हैं, फ़ोन किया, फ़ोन उठाया नहीं। इसके बाद फिर ये देखा गया कि क्या घर से कोई सामान गायब तो नहीं है। पुलिस वालों को लगा कि हो सकता है किसी ने लूटपाट किया हो। साथ ही अब तक गांव में ये खबर हो गई कि कोई आया था, <clears throat> उसने बेटी के साथ गलत काम किया। गलत काम करने के बाद जो बेटी है उसको मार दिया ताकि वो किसी को बता ना पाए। अब बहरहाल जब पुलिस वाले ये खबर गांव वालों से सुनते हैं कि कोई आया होगा, उसने रेप किया होगा, तब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ जाती है। लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने से पहले तक पुलिस वाले भी इसी थ्योरी को मान के चल रहे थे कि शायद लड़की के साथ किसी ने रेप किया। उसके बाद ये तमाम चीज़ें हुई। उसके बाद पुलिस वाले इस एंगल पे भी जांच पड़ताल करते रहते हैं। बहरहाल तब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट रेप और ऐसी चीज़ों की पुष्टि नहीं करता और बताता है कि नहीं, बस ये मर्डर है और मर्डर किसी धारदार हथियार से गला काटने की वजह से हुआ है। अब पुलिस वालों ने जब ये बात सुनी तब तक घर वालों तक ये खबर पहुंची कि रेप नहीं हुआ और किसी ने मर्डर किया। गांव वालों तक भी ये खबर पहुंची। अब गांव वाले अलग अलग तरीके से बात करने लगे। इधर पुलिस वाले जब जांच पड़ताल कर रहे हैं तो कोई सबूत मिल नहीं रहा। क्राइम सीन को अगर बाकायदा चेक किया, फॉरेंसिक वगैरह की जो टीमें आई उनको भी क्राइम सीन से ना कोई ऐसी चीज़, ना कोई डॉक्यूमेंट, ना कोई कागज़, ना कोई क्लू। महज लड़की थी बिस्तर पे, उसके बगल एक टेडी बियर था और कोई ऐसी चीज़ थी ही नहीं जिससे कुछ कातिल के बारे में कोई खबर लगे। अब पुलिस वाले भी परेशान, आसपास के लोग परेशान, घर वालों का रो रो के बुरा हाल। पिता बेचारा यही कह रहा कि साहब मेरी बेटी का जो कातिल है उसको ढूंढ लिया जाए। इधर जैसे जैसे दिन गुजर रहा पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं और कहीं से कोई सबूत, कहीं से कोई क्लू नहीं मिल रहा। इसी बीच गांव में एक खबर और तेज़ी से फैलने लगी। दरअसल आसपास के लोग आपस में कहने लगे कि अब चूंकि बिटिया थी और परिवार वालों के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, बिटिया बड़ी हो रही थी, इसी वजह से परिवार वालों ने ही बेटी को मार दिया ताकि शादी ना करनी पड़े, शादी का दहेज कहाँ से लाते, तमाम खर्चे होते। और इसके एवज में जो गांव वालों ने अपना तर्क दिया कि अगर बेटी का कत्ल इन्होंने नहीं किया तो काम पे छुट्टी तो शाम के पाँच बजे होती, ये लोग आ कैसे गए? इसका मतलब ये लोग दोपहर को आए, आने के बाद इन्होंने कत्ल कर दिया। अब आसपास के लोगों में जब ये बात होने लगी तो बात फैलते फैलते पुलिस वालों तक भी गई। पुलिस वालों को भी लगा कि हो सकता है, आमतौर पे ऐसे मामलों में खासकर जब मुफलिसी हो, जब गरीबी हो, तो परिवार वाले मजबूरी में भी ऐसे कदम उठा लेते हैं। तो पुलिस वालों की जो शक की सुई थी वो कहीं ना कहीं परिवार वालों के इर्द गिर्द घूम गई। पुलिस वाले अब परिवार वालों पे ही शक करने लगे। पिता को उठाया गया, उठाने के बाद पूछताछ की गई। साथ ही अब परिवार वालों में जो पत्नी थी उससे भी पूछताछ किया गया, यानी मरने वाली की माँ। अब इन लोगों से घुमा घुमा के पूछताछ किया जा रहा, साथ ही कहा जा रहा कि आपके खिलाफ सबूत मिले हैं, आपके खिलाफ सुराग मिले हैं। तमाम तरह की कोशिशें पुलिस वालों ने कर ली, लेकिन ना तो पिता टूटता है ना ही माँ टूटती है। दोनों अपने बयान पे कायम थे। दोनों यही कह रहे थे कि मुझे कुछ नहीं पता साहब, मेरी बिटिया का कत्ल हुआ है, आप असली कातिल को छोड़ के हमारे पीछे पड़े हुए हैं। अब लगातार जब माँ और बाप दोनों यही बयान दे रहे हैं तो पुलिस वालों को भी लगा कि हो सकता है हमसे कुछ भूल हुई हो, हो सकता है माँ बाप कातिल ना हो, लेकिन कोई सबूत, कोई गुनाह, कोई सुराग मिल क्यों नहीं रहा। साथ ही ये भी पूछा गया कि क्या किसी से कोई अफेयर वगैरह का चक्कर, कोई झगड़ा विवाद, कोई ज़मीन का कोई मैटर। परिवार वाले सारी चीज़ खारिज कर रहे हैं। आसपास के लोगों से भी पूछा गया, उन्होंने भी सारी चीज़ें खारिज कर दी कि ये तमाम चीज़ें ऐसी नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। अब पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं, छानबीन कर रहे हैं, अपने तरीके से तमाम घोड़े उन्होंने खोले, लेकिन ना कहीं से कोई सबूत मिला, ना कहीं से कोई सुराग मिला। पुलिस वाले दिन प्रतिदिन जहां से कहानी शुरू हुई थी वहीं उलझता पा रहे थे। तो जब कहीं से कोई सबूत नहीं मिला, कहीं से कोई सुराग नहीं मिला, पुलिस वाले कभी क्राइम सीन को बाकायदा चेक करते, कभी जो जो मिला था उसको चेक करते। तो इसी बीच एक चीज़ एक पुलिस वाले के जहन में खटक जाती है। दरअसल जो पुलिस वालों ने देखा कि परिवार की जो स्थिति है, ना तो ज़्यादा पैसे हैं ना ही कोई चीज़ है, लेकिन लड़की के पास एक टेडी बियर मिला था। अब इतने अमीर परिवार के ये लोग हैं नहीं कि टेडी बियर लड़की खुद अफोर्ड कर ले, या फिर इतनी परमिशन भी घर वाले नहीं देते कि तुम जाओ और आठ सौ नौ सौ का एक टेडी बियर खरीद के लाओ। तो फिर ये टेडी बियर आया कहाँ से? और लड़की के पास टेडी बियर मिलने का सीधा मतलब है कि किसी ने दिया होगा, तो फिर किसने दिया? परिवार वालों से पूछा गया तो उन्होंने मना कर दिया कि हमें नहीं पता। तो फिर पुलिस वालों ने अपना तरीका अपनाया और सोचा कि एक काम करते हैं, इस लड़की की जितनी फ्रेंड्स हैं, आमतौर पे लड़की के बारे में अपने दोस्तों से, सहेलियों से जिक्र करती हैं लड़कियां, लड़के भी करते हैं। तो फिर पुलिस वालों को लगा कि एक काम करते हैं, इस लड़की की जितनी फ्रेंड्स हैं, जितनी सहेलियां हैं, एक बार अगर उनसे पूछताछ किया जाए कि इसकी क्या किसी से कोई अफेयर था, क्या ये लड़की किसी से प्यार करती थी, कोई प्रेम प्रसंग था, तो हो सकता है कि मामला सुलझ जाए। फिर क्या, जब इस थ्योरी के बारे में पुलिस वालों ने सोचा तो फिर पुलिस वालों ने अब इस लड़की के अलग अलग फ्रेंडों से पूछताछ करना शुरू किया। यानी जो बहुत क्लोज थी, कोई ऐसी जो बहुत घर पे आती जाती हो, कोई ऐसी जो हमेशा मिलती जुलती हो। अब इन तमाम लड़कियों के बारे में पुलिस वालों ने पता किया। साथ ही जब उन लड़कियों से पूछताछ हुई तो शुरुआत में लड़कियां भी कुछ बताना नहीं चाह रही थी, लेकिन जब पुलिस वालों ने उनको भरोसे में लिया और कहा कि तुम्हारी फ्रेंड को इंसाफ दिलवाएंगे, नहीं तो तमाम तरह की चीज़ें, तो जब लड़कियों से कहा गया तो वो भी अब पंद्रह सोलह साल की उम्र, लड़कियां भी टूटती हैं और टूटने के बाद कहती हैं कि सर मेरा नाम मत लीजिएगा, लेकिन जो शेषाद्री थी उसका एक बॉयफ्रेंड था पहले, और टेडी बियर जो था इस टेडी बियर को उसी बॉयफ्रेंड ने दिया था। लेकिन ताजुब की बात यह है कि इस टेडी बियर को उन लोगों ने वापस कर दिया था, यानी जो शेषाद्री थी लगभग छः सात महीने पहले इस टेडी बियर को वापस कर दिया था। अब ये टेडी बियर वापस उस लड़की के पास यानी शेषाद्री के पास कैसे पहुंचा, इस बारे में किसी फ्रेंड को कोई जानकारी नहीं थी। अब ये बयान पुलिस वालों के लिए बड़ा कारगर साबित हुआ। दरअसल पुलिस वाले फ़ौरन समझ चुके थे और एक सवाल जो खटक रहा था कि अगर लड़की ने टेडी बियर वापस किया तो ये टेडी बियर वापस आया कैसे लड़की के पास फिर से। इसका मतलब हो सकता है कि जो बॉयफ्रेंड है वो कुछ जानता हो। लिहाजा पुलिस वालों ने फिर कहा कि बॉयफ्रेंड कौन है, तो फिर सहेलियों ने बताया कि जो बॉयफ्रेंड है उसका नाम है मिलन राणा और ये बगल का ही रहने वाला है, यानी बगल गांव का। अब मिलन राणा के बारे में जैसे पता चला, फ़ौरन उसकी नंबर वगैरह के बारे में पुलिस वालों ने पूछताछ किया, नंबर भी मिल गया। अब नंबर सर्विलांस पे लगाया जाता है तो पता चलता है कि नंबर तो बंद है। उसके घर के बारे में पता किया गया, वहाँ दबिश डाली गई तो पता चला कि वहाँ भी कोई नहीं। अब क्या करें, अब कम से कम एक शख्स है लेकिन लापता है। पुलिस वालों ने अपने सारे मुखबिर और अपने सारे सर्विलांस को, तमाम सीसीटीवी कैमरों को, बस अड्डे के कैमरे, रेलवे स्टेशन के कैमरे, उन तमाम कैमरों को जब खंगालना शुरू किया और तमाम अपने मुखबिर जब एक्टिव किए तो लगभग पूरी घटना के हफ्ते बाद पता चला कि ये जो शख्स है मिलन राणा, ये रायगढ़ा में छुपा हुआ है। उसके बाद पुलिस की टीम फ़ौरन जाती है रायगढ़ा। जाने के बाद इसको उठाती है। उठाने के बाद जब इससे पूछताछ करती है तब जाके जो मिलन राणा था ये पूरी कहानी बताता है और अपना एक बाल जुर्म करता है। और जो कुछ इसने बताया ये चीज़ें कहीं ना कहीं आज के समाज में हजम भी नहीं होती कि ऐसी चीज़ें कैसी हो गई। दरअसल मिलन राणा बताता है कि बात साल 2020 या फिर 19 के आसपास की है। साल 2019 में जो मिलन राणा था ऐसे इसके गांव में आया था किसी शादी के फंक्शन में, और उस समय ये जो लड़की थी कक्षा छः या फिर सात वात में रही होगी, कक्षा छः सात की लड़की। उसी दौरान मिलन राणा इसको देखता है। देखने में जो लड़की थी बेहद खूबसूरत इसको लग जाती है। खूबसूरत लगने के बाद पूरी रात मिलन राणा जो था उसको फॉलो करता है, उसकी केयर करता है। अगर शादी में उसको कुछ चाहिए होता वो खिलाता, तमाम चीज़ें खिदमत करता। लड़की मासूम थी, कहीं ना कहीं वो भी इम्प्रेस हो गई। सुबह हुई, मिलन राणा ने अपना नंबर दिया और कहा कि बात करना मुझसे। लड़की आती है, फ़ोन था नहीं, माँ का फ़ोन था। अब उसी माँ के फ़ोन से साल 2018-19 से ही जो ये लड़की थी लगातार बात करती रहती है। दोनों के बीच प्यार हो जाता है। प्यार जब आगे बढ़ा तो अक्सर ये लड़का मिलने भी आता। सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक चल रही थी। वक्त गुजरता रहा, साल दर साल गुजरते रहे। इसी बीच साल 2022 आ जाता है। जो लड़की थी वो हाई स्कूल का एग्ज़ाम पास करती है और जैसे ही हाई स्कूल का एग्ज़ाम पास करती है, साथ ही परिवार वाले उसको थोड़ा सा प्रोत्साहित करते हैं कि बेटा आगे बढ़ जाना, ये कर लेना। तो अचानक से लड़की के जहन में क्या कुछ आता है कि फिर जो मिलन राणा था जब फ़ोन करता है तो लड़की मना कर देती है और कहती है कि मुझे तुमसे बात नहीं करनी और मुझे पढ़ लिख के कुछ आगे बनना है। अब ये चीज़ें लड़की मना करती है। मिलन राणा एकदम एक तरह से मुंह पे उसके तमाचा पड़ चुका था कि ये क्या, वो बर्दाश्त नहीं कर पाता। लगातार कोशिश करता है, लगातार लड़की मना करती है। फ़ोन वगैरह उसने ब्लॉक कर दिया। इसके बाद भी ये मिलुल के मनाने की कोशिश करता रहा, लड़की नहीं मानती। इसने एक टेडी बियर भी दिया था और साल 2023 की शुरुआत में जो लड़की थी शेषाद्री, उसने फिर वो टेडी बियर भी वापस कर दिया। और जब टेडी बियर वापस हुआ तब इसे लग गया कि शायद अब मेरी कहानी ख़त्म है। लगातार वो मनाने की कोशिश करता रहा, लगातार तमाम चीज़ें करता रहा। इसी बीच जुलाई के महीने की शुरुआत में भी वो मनाने आता है अपने एक दोस्त जीतू राणा और एक और साथी के साथ आता है। आने के बाद लड़की घर पे अकेली बातचीत करता है, कहता है कि मान जाओ। लड़की कहती है कि नहीं, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। जो टेडी बियर वो दे के गया था वापस, यानी लड़की ने वापस कर दिया था, वो टेडी बियर वो वापस लेके आता है और कहता है कि कुछ ना करो तो ये टेडी बियर भी रख लो, कम से कम मेरे प्यार की एक निशानी तुम्हारे पास रहेगी। लेकिन जो शेषाद्री थी लगातार जिद पे अड़ी रही और कही कि नहीं, मुझे तुमसे ना कोई मतलब रखना है, ना तुमसे कोई बात करनी है, मुझे अपने घर वालों का नाम रोशन करना है, पढ़ लिख के कुछ बनना है और ये टेडी बियर अपना लेके जाओ। लड़की कहती रही। इधर जो मिलन लड़ा था लगातार चीज़ें सुनता रहा और अंत में अचानक से क्या हुआ कि इसके ऊपर एक तरह से खून सवार हो गया। उसके बाद इसके पास एक कटार थी, फ़ौरन गुस्से में कटार निकालता है और शेषाद्री को ये कहते हुए गर्दन पे कटार घुमा देता है कि अगर तुम मेरी नहीं हुई और तुम्हें नाम रोशन करना है तो तुम इस दुनिया से ही चली जाओ। अब गर्दन पे कटार चला दी, लगातार खून बह रहा। अब गर्दन को मैंने कल भी आपको बताया था कि अगर गर्दन पे कुछ ऐसा हो, नर्वस सिस्टम डैमेज हुआ तो मुँह से आवाज़ नहीं निकलती। लड़की ना चीख पाती है ना चिल्ला पाती है, गर्दन से खून रिश्ता रहता है। उसके बाद ये लोग वहाँ से भागते हैं, गलती से टेडी बियर वहीं छोड़ देते हैं। उसके बाद जो कपड़े थे वो तमाम चीज़ें, खून जो भी था वो तमाम चीज़ें साफ करते हैं, घर से निकलते हैं। अच्छा, ये पिछड़ा इलाका था, यहाँ पे ज़्यादा लोग ऐसे थे नहीं कि दिन भर घर पे रहें, सारे लोग काम पे गए थे तो किसी ने देखा भी नहीं।
अब इनके हाथों से कत्ल हो चुका था, अब बचना में क्या करें। तो इन्हें लगा कि हो सकता है पुलिस आज ना तो कल घर तक पहुंच जाए, इसलिए फिर इन्होंने प्लान बनाया। अलग अलग जगहों पे सारे लोग छुप गए। जो मिलन राणा था ये रायगढ़ चला गया और एक दो दिन में ये निकल जाता आंध्र प्रदेश। लेकिन इससे पहले कि आंध्र प्रदेश निकलता, इससे पहले कि ये कुछ कहीं जा पाता, पुलिस की टीम आती है, आने के बाद इसको गिरफ्तार करती है। और जो पुलिस वालों ने अंत में कहा था कि अच्छा हुआ ये पकड़ा गया, नहीं तो कोई निर्दोष फंस जाता, क्योंकि जो गांव वालों का और पब्लिक का ट्रायल हो रहा था वो यही था कि इस लड़की को उसके माँ बाप नहीं मारा है, तो कहीं ना कहीं मीडिया और पब्लिक अगर ट्रायल करने पे आ जाए और पुलिस वाले भी लापरवाही कर दें तो ना कोई सबूत है ना कोई गवाह, माँ बाप को दोषी बना दो और बेचारे जेल में चले जाते हैं। लेकिन पुलिस वालों ने जिस जहीन दिमाग था और जिस ईमानदारी के साथ काम किया, तब जाके ये पूरी कहानी पुलिस वालों के सामने और जनता के सामने आई। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।